ट्रेडिशनली तो विलियम शेक्सपियर के प्लेस को हम कॉमेडी, हिस्ट्री और ट्रेजेडी में ही कैटेगराइज करते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे साल दर साल बीता अलग अलग कैटेगरीज बनती गई। इन्हीं तरह की एक कैटेगरीज है मास्क। मास्क का मतलब तो होता है लीला नाटक, तमाशा या नाटक। मास्क एक फॉर्म है कोर्टली एंटरटेनमेंट की, जहां दरबार में एंटरटेनमेंट किया जाता था। इसमें म्यूज़िक शामिल होता था, डांस शामिल होता था, सिंगिंग शामिल होती थी और किसी स्टोरी पर एक्ट आउट किया जाता था। अगर आप कभी अपनी लाइफ में थिएटर गए हैं, रंगमंच गए हैं, तो वहाँ जो हो रहा होता है वही मास्क है, वही तमाशा है, वही लीला है। और तमाशा शब्द जो है, नाटक शब्द जो है, वो हम इंडियंस के लिए कोई अनजान नहीं है, हम सब जानते हैं कि वो क्या चीज़ होती है। तो कुछ प्लेज विलियम शेक्सपियर ने ऐसे लिखे जहाँ पर हमें Elizabethan Masque की झलक नज़र आती है, उन्हीं को हम Masque Plays कहते हैं, उन्हीं को हम कैटेगराइज करते हैं। इनमें कौन-कौन से शामिल हैं? हेनरी एट्थ शामिल हैं, अ मिडसमर नाइट्स ड्रीम शामिल है, रोमियो एंड जूलियट और द टेम्पेस्ट। तो इन चारों प्लेस को विलियम शेक्सपियर के Masque Plays कहा करते हैं। ट्रेडिशनली जो मास्क की परफॉर्मेंस होती थी वो किसी फेस्टिव ओकेजन पर ही होती थी, त्योहारों के आसपास होती थी और यूजुअली रॉयल कोर्ट में होती थी, शाही दरबार में होती थी। एक थिएटर कंपनी सिंगर्स को लेकर जाती थी, म्यूजिशियंस को लेकर जाती थी और उस पूरे समारोह में मोनार्क यानी राजा होता था, उसके दरबारी होते थे और वो भी डांस में ज्वाइन किया करते थे इवेंचुअली। ये अपॉर्चुनिटी होती थी राजा की तारीफ़ करने में और सेलिब्रेशन करते थे अथॉरिटी का और उनकी प्रेजेंस का, यानी बड़े-बड़े लोगों के सामने मास्क को प्रेजेंट किया जाता था। अब विलियम शेक्सपियर के अ नंबर ऑफ प्लेज हैं जिनमें कहीं ना कहीं मास्क या तमाशे का जिक्र है या तमाशे वाला सीन है, ठीक है। और बहुत सारे कैरेक्टर्स ऐसे हैं विलियम शेक्सपियर के जो म्यूज़िक और डांस के साथ कैरेक्टरिस्टिक्स अपने शो करते हैं। रोमियो एंड जूलियट इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। मिडसमर नाइट्स ड्रीम है जहाँ पर मास्क सेलिब्रेटिंग होती है जब ड्यूक की शादी हो रही होती है, है ना। आपको याद होगा अगर आपने पढ़ा है मिडसमर नाइट्स ड्रीम, नहीं पढ़ा है तो हमने वीडियो बनाई हुई है, आप वो ज़रूर देखिएगा। इसी तरह से हेनरी एट्थ में है। यहाँ एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि Masque Plays वो प्लेज नहीं है जो बाकायदा डांस के साथ, म्यूज़िक के साथ, सिंगर्स के साथ स्टेज पर परफॉर्म करे जाते थे। नहीं, Masque Plays वो प्लेज हैं जिन प्लेज में इस तरह का कोई सीन है जहां पर मास्क प्ले किया जा रहा था। जैसे टेम्पेस्ट अगर आपने पढ़ा हो तो वहां आपने देखा होगा कि एक मास्क का आयोजन करता है हमारा जो हीरो है, गॉड्स एंड गॉडेसेस को बुलाता है, ठीक है, और प्रिंस और प्रिंसेस के लिए, और पूरा का पूरा एक प्ले जो है वो मिरांडा को खुश करने के लिए, ठीक है, और उसके मंगेतर को खुश करने के लिए रचा जाता है।